एनडीए में सीट शेयरिंग को लेकर फंसा पेच सुलझने का नाम नहीं ले रहा। एक के बाद एक कर क्षेत्रीय दल के नेता नाराज नजर आ रहे हैं। Chirag पासवान की अमित शाह से मुलाकात के बाद Chirag पासवान की नाराजगी खत्म हुई, लेकिन इसके बाद उपेंद्र Kushwaha और जीतन राम Manjhi की नाराजगी ने बीजेपी की टेंशन बढ़ा दी है। अमित शाह के बिहार दौरे से पहले जीतन राम Manjhi और उपेंद्र Kushwaha को मनाने की कवायद की गई, जिसके लिए खुद नित्यानंद, जो कि सांसद है और गृह राज्य मंत्री हैं, वो गए जीतन राम Manjhi के घर। जीतन राम Manjhi और संतोष सुमन से मुलाकात की, लेकिन नाराजगी खत्म नहीं हुई है। इसके बाद सांसद Sanjay Jaiswal ने भी उपेंद्र Kushwaha को मनाने की कोशिश की, लेकिन ये कोशिश भी नाकाम रही। उपेंद्र Kushwaha और जीतन राम Manjhi अब बीजेपी से नाराज नजर आ रहे हैं और सीट शेयरिंग को लेकर ये फेस लगातार फंसता चला जा रहा है। बता दें आपको कि Chirag पासवान की नाराजगी को आश्वासन जरूर मिला है गृह मंत्री अमित शाह से। जब Chirag पासवान की मुलाकात हुई तो Chirag पासवान ने पाँच एक का फॉर्मूला बनाया, यानी कि पाँच आप हमें लोकसभा सीट दे दीजिए और एक राज्यसभा। लेकिन इस मांग को क्या बीजेपी मानेगी, क्या कुछ निकलकर सामने आएगा, ये दिलचस्प है। हालांकि अमित शाह ने Chirag पासवान को आश्वासन तो दिया है कि हमारे पास जो सीट मौजूद है उसी सीट में से आपको बेहतरीन सीट दी जाएगी, लेकिन इसके बाद जीतन राम Manjhi और उपेंद्र Kushwaha नाराज हो गए। ये लोग भी अपने सीट को बढ़ाने की कोशिश में लगे हुए हैं। बार्गेनिंग इन लोगों का कमजोर जरूर हुआ है नीतीश कुमार के आने से ही, लेकिन ये लोग अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इन्हें मन मुताबिक सीट मिल जाए। मौजूदा समय में जो 40 सीटों का बंटवारा बैठाया गया है वो इस हिसाब से है कि दरअसल बीजेपी 17 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, 16 सीट जेडीयू को दिए जा रहे हैं और उपेंद्र Kushwaha, जीतन राम Manjhi दोनों को एक एक सीट पर चुनाव लड़ना होगा। इसके अलावा Chirag पासवान को 3 और Chirag पासवान के चाचा Pashupati पारस को 2 सीट देने की बात बैठाई गई है। लेकिन ये बात कहाँ तक सफल होती है, क्या बीजेपी इस तरीके से सीटों का बंटवारा कर पाएगी और इस बंटवारे के बाद क्या क्षेत्रीय दल इस बंटवारे को मानेंगे, क्या वो नाराज नहीं रहेंगे, नाराजगी खत्म होगी, क्योंकि यही बंटवारा बैठाया गया है। लेकिन Chirag पासवान ने तो कहा है कि हमें आप 5 लोकसभा सीट दीजिए, 3 नहीं 5 पर हमारी बात बनेगी और एक राज्यसभा भी। लेकिन Chirag पासवान की नाराजगी को आश्वासन जरूर मिला है अमित शाह का। अमित शाह जब आज बिहार आए हुए हैं तो इससे पहले Sanjay Jaiswal और नित्यानंद ने दो नाराज नेता यानी कि जीतन राम Manjhi और उपेंद्र Kushwaha को मनाने की कोशिश की। दोनों के घर गए, दोनों नेताओं ने बातचीत की। हालांकि अब तक ये सामने निकल कर नहीं आया है कि बातचीत में क्या बात बनी है या फिर बिगड़ गई है, देखना दिलचस्प है।
वहीं दूसरी तरफ जब अमित शाह बिहार आए हैं तो क्या इन दोनों नेताओं से मुलाकात होती है? क्योंकि बीजेपी लोकसभा चुनाव में भले जीत हासिल कर ले, लेकिन विधानसभा चुनाव में, बिहार विधानसभा चुनाव में अगर ये क्षेत्रीय दल नाराज हो जाते हैं तो इसका खामियाजा बीजेपी को भुगतना पड़ेगा। ये बात बीजेपी बखूबी जानती है और यही वजह है कि बीजेपी इस लोकसभा चुनाव में भी इन क्षेत्रीय दलों को नाराज नहीं करना चाहती। क्षेत्रीय दलों को चाहती है कि किसी तरीके से बार्गेनिंग करके इनकी नाराजगी खत्म की जा सके और अच्छे से लोकसभा चुनाव निपट जाए, क्योंकि नीतीश कुमार के आने से ये तीन चार दल बेहद ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल हुए हैं। इनका जो बार्गेनिंग है वो घट गया है। अब ये बार्गेनिंग उस हिसाब से नहीं कर पाएंगे। जब ये एनडीए में शामिल हुए थे या फिर एनडीए में यही सोच करते कि नीतीश कुमार तो है नहीं, अगर 15-16 सीटों पर लड़ भी लेती है चुनाव बीजेपी, यानी कि लोकसभा चुनाव, तो बाकी के 14-15 सीटों में हमारा बंटवारा हो जाएगा। लेकिन अब नीतीश कुमार के आने से बार्गेनिंग स्किल इन लोगों की कम जरूर हुई है, लेकिन ये चाहते यही है कि हम लोकसभा चुनाव अच्छे से लड़ पाएं ताकि विधानसभा चुनाव में हमारा पूरा साथ एनडीए को मिले, बीजेपी को मिले। लेकिन बीजेपी इस बात को बखूबी जानती है कि अगर अभी नाराज कर दिया तो खामियाजा विधानसभा चुनाव में भुगतना होगा। देखना दिलचस्प है। हालांकि चिराग पासवान की ये भी बातें सामने आ रही है कि वो चालीसों सीट पर अपनी पार्टी से चुनाव लड़ेंगे, किसी गठबंधन में नहीं रहेंगे। देखना दिलचस्प है क्योंकि चिराग पासवान को आश्वासन तो दिया गया है, लेकिन क्या ये क्षेत्रीय दल मिलकर, चार क्षेत्रीय दल बीजेपी का खेल बिहार में बिगाड़ेंगे या संवारेंगे? तमाम खबरों से हम आपको रूबरू कराते रहेंगे। देखते रहिएगा First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.